नमस्कार साथियों, आज हम लोग मातृ दिवस के बारे में बात करेंगे, यानी कि माँ मदर्स डे के बारे में बात करेंगे। और आप सभी जानते हैं कि इस तरह के डे यानी कि जो दिवस मनाए जाते हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। और वैसे भी अगर क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं या फिर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं, तब भी मुझे लगता है कि माँ यानी कि मातृ दिवस यानी कि मदर्स डे के बारे में आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए। और याद रखिए, देखिए माँ के काम का मुकाबला कोई भी नहीं कर सकता है। और आप देखिए महिलाओं की बात तो अलग ही होती है। आप देखते होंगे कि पुरुष यानी कि अगर छः से सात घंटे बाहर ऑफिस में काम करता है तो वो अपने आप को ऐसे समझने लगता है कि उसी के ऊपर सबसे ज़्यादा बोझ आन पड़ा हो। लेकिन आप सभी जानते हैं कि आपके घर में भी आप लोगों ने देखा होगा कि माँ चार से पाँच बजे उठ जाती है और दिन भर आपने देखा होगा कुछ ना कुछ काम करती रहती हैं। और आप देखते होंगे दस ग्यारह बजे रात की बात कर रहा हूँ, तब जाकर वो आराम कर पाती हैं। और आपने देखा होगा कि सबको खाना खिलाना, बच्चों की देखभाल करना, उसके बाद आपने देखा कि वो आराम से खाना खा पाती हैं। और वैसे भी एक बड़ी अच्छी कहावत किसी ने कहा है कि आप देखिए कि एक माँ बाप आठ से दस बच्चों को संभाल लेते हैं, लेकिन जब वो बच्चे बड़े होते हैं तो आपने देखा होगा कि आठ से दस बच्चे भी एक माँ बाप को नहीं संभाल पाते हैं। और कई बड़े बड़े घरानों में आपने देखा है कि वृद्धाश्रम में छोड़ दिया जाता है, माँ को घर से निकाल दिया जाता है, उनके साथ किस तरह से भेदभाव किया जाता है। और इसीलिए आप देखिए कि मातृ दिवस मनाया जाता है कि माँ के महत्व का मालूम तो चले आपको। और दुनिया भर में आप लोगों ने कई ऐसे वीडियो और पिक्चर्स यानी कि फ़ोटो भी देखी होंगी जिसमें आपने देखा होगा माँ की ममता की बात ही निराली है। और तो और इंसानों में छोड़िए आप लोग, इंसान तो काफ़ी समझदार माना जाता है, पशुओं में भी आपने देखा होगा कि कई बार अपने बच्चों को बचाने के लिए माँ जान तक दे देती है। कई वीडियो इस तरह के वायरल होते रहते हैं। तो चलिए हम लोग मातृ दिवस के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और ये याद रखिए दुनिया भर में मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? दुनिया भर में ये मनाया जाता है। ये आप देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और एशिया में आप देखें तो ये हमारा प्यारा भारत है, तो भारत में भी मनाया जाता है। और आप देखेंगे अगर हम लोग मदर्स डे की बात करें तो मदर्स डे दुनिया भर में मई महीने के दूसरे रविवार के दिन मनाया जाता है। डेट कोई निर्धारित नहीं की गई है। मई महीने के दूसरे रविवार को जो भी डेट पड़ेगी, जो भी तारीख पड़ेगी, उसी दिन ये मनाया जाता है। साल 2022 में अगर आज की बात करें हम लोग इस समय की 2022 में, तो मदर्स डे 8 मई को मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने की शुरुआत औपचारिक तौर पर 1914 में हुई थी। कब हुई थी? 1914 में हुई थी। यह सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में उतने ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। और मदर्स डे को मनाने के पीछे हमारे जीवन में माँ की महत्ता को दर्शाना है। अगर इसके इतिहास के विषय में अगर हम बात करें तो साल अठारह में एना मारिया जार्विस की मां एन जार्विस ने मदर्स फ्रेंडशिप डे की स्थापना के लिए एक कमेटी बनाई थी और जिसका उद्देश्य सिविल वॉर के दौरान विभाजित परिवारों को फिर से जोड़ना था। और पहला मदर्स डे 1908 में फिलाडेल्फिया के एना जार्विस द्वारा मनाया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। और 12 मई उन्नीस को उन्होंने वेस्ट वर्जीनिया के ग्राफ्टन चर्च में अपनी स्वर्गवासी मां के लिए एक मेमोरियल भी मेमोरियल रखा था। और एना जार्विस ने सफ़ेद कार्नेशन पहने थे, लेकिन जैसे जैसे रीति रिवाज विकसित हुए वैसे वैसे लोगों ने अपनी मां के लिए लाल व गुलाबी रंग के कार्नेशन पहनना शुरू कर दिया और एक स्वर्गवासी मां के लिए सफ़ेद कार्नेशन पहनना शुरू कर दिया। तो इसी के इतिहास में जरूर याद रखिएगा। 1914 में यूएस प्रेस वुडरो विल्सन ने मदर्स डे को नेशनल हॉलीडे घोषित कर दिया था। 1914 की बात है, विधिवत रूप से आप कह सकते हैं कि 1914 में पहली बार मनाया गया। यह कई वर्षों तक चला और कुछ समय बाद लोगों ने दादी और चाची जैसे अन्य लोगों को भी मदर्स डे के सेलिब्रेशन में शामिल करना शुरू कर दिया। लोगों ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उन महिलाओं ने भी एक माँ की भूमिका निभाई है। एना जार्विस ने उस नेशनल हॉलीडे को ख़त्म करने की कोशिश की जो उसके कारण शुरू हुई थी, क्योंकि वह चाहती थी कि मदर्स डे केवल एक दिन ही मनाया जाए। मई में रविवार को ही क्यों मनाया जाता है आखिर? ये आपको बता दूं कि मई में रविवार को ही क्यों मनाया जाता है, कोई वजह तो रही होगी कि इस दिन को चुना गया। एना के इस कदम के बाद, बाद अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने औपचारिक तौर पर 9 मई 1914 में मदर्स डे मनाने की शुरुआत की। इस खास दिन के लिए अमेरिकी संसद में कानून पास किया गया और जिसके बाद मई महीने के दूसरे रविवार को मदर्स डे मनाने का फैसला लिया गया और बाद में मदर्स डे को मई के दूसरे रविवार के दिन मनाने की स्वीकृति अमेरिका समेत यूरोपीय, यूरोप व भारत और कई अन्य देशों ने भी की है। और आज आप देखिए दुनिया भर में ये मनाते हैं। अगर हम लोग मदर्स डे के महत्व की बात करें तो मदर्स डे दुनिया के विभिन्न हिस्सों में सभी माताओं के प्रति सम्मान, केयर, प्यार व्यक्त करने के लिए मनाए जाने वाला एक अवसर है। यह दिन हमारी ज़िंदगी में एक माँ की भूमिका को सेलिब्रेट करने के लिए मनाते हैं और यह अवसर सभी को अपने आसपास की माताओं के लिए कुछ खास करने का मौका देता है। लेकिन इस बात का बेहद ध्यान रखें कि अपनी माँ का शुक्रिया अदा करने के लिए केवल एक दिन काफ़ी नहीं हो सकता है। और आपने देखा होगा हमारे देश में भी जब किसी महान व्यक्ति की जयंती होती है, पुण्यतिथि होती है, तो आपने देखा होगा नेता सब उस पर ट्वीट करने लगेंगे, एक दिन दिखावा करने लगेंगे। बाकी दिन आप देखिए उनकी विचारधारा से, उन नेताओं की विचारधारा से कोई मतलब नहीं रहता है। अब आप देखिए गांधी जयंती पर देश भर में गांधी ही गांधी दिखेंगे, लेकिन आपने देखा होगा कि जैसे ही जयंती खत्म होती है तो गांधी की जो विचारधारा थी उससे हमारे देश के नेताओं का कोई लेना देना नहीं है। वो सिर्फ आप देखिए कि वोट बैंक के लिए ये सब करते रहते हैं। फिर आप देखेंगे कि और लेकिन इस बात का भी है ध्यान रखें कि अपनी माँ का शुक्रिया हर दिन मनाएं, उन्हें खास होने का एहसास दिलाएं, यानी कि हर दिन आप लोग उनका सम्मान करें, उनका महत्व करें, महत्व समझें। तो यही खास वजह है। और जब भी इस तरह का कोई डे मनाया जाता है तो उसका इतिहास क्या है और किस दिन मनाया जाता है, इस तरह के जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट हैं उन्हें अपने पास ज़रूर रखा करिएगा, ठीक है।